गुड इवनिंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ सभी बहुत अच्छे होंगे। So today is twenty fourth of April twenty twenty two और डे है संडे। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि आज वो हिमाचल प्रदेश में जो वो जे ओ ए का जो एग्ज़ाम हुआ, काफ़ी अच्छा जो वो इस बार पेपर देखने को मिला। आ, पिछली बार की तरह जो वो आ, इस बार का अगर पेपर को जो वो कंपेयर किया जाए तो इस बार का पेपर जो वो पिछले वाले से थोड़ा सा जो वो ज़्यादा तो नहीं बोल सकते, लेकिन उस बार जो वो पिछली बार जो वो क्या था कि काफ़ी सारे क्वेश्चन ऐसे थे जो कि हाई लेवल से जो वो आए थे, मतलब कि उनका लेवल जो वो थोड़ा सा हाई था। इस बार का जो पेपर है वो जो वो काफ़ी अच्छा देखने को मिला। मॉडरेट लेवल में जो वो मैं इसको रखना चाहूँगा। काफ़ी सारे ऐसे क्वेश्चन थे जो कि हर कोई जो वो कर सकता है जिसने जो वो पढ़े हुए थे, ठीक है। इतना भी हाई लेवल जो वो नहीं पूछा गया था, मतलब कि बिल्कुल अच्छे से जो वो इसको बनाया गया था। काफ़ी अच्छा पेपर देखने को मिला। हाँ, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन थे जो वो हर कोई जो वो इसको कर सकता था, ठीक है। अगर जिसने पढ़ा है वो उसकी बात कर रहा हूँ, हर कोई तो नहीं कर सकता क्योंकि जिसने नहीं पढ़ा है तो वो तो नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा पेपर जो वो इस बार देखने को मिला। चलिए ज़्यादा विलंब ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। मेरे पास वो यहाँ पे डी सीरीज़ का जो वो यहाँ पे डी सीरीज़ की जो बुकलेट है, तो अगर आप आपके पास जो वो ए सीरीज़ वाली है, बी या सी सीरीज़ वाली है, तो भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं। आपके दिमाग में जो वो एकदम से आ जाएगी कि हमने जो इस क्वेश्चन का ए वाला आंसर किया था। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे जीके वाला पार्ट है तो उसको देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि the valley of flower is located in which state. तो फूलों की घाटी जो आपको पता है कि हमारे हिमाचल प्रदेश को तो नहीं कहा जा सकता, उत्तर प्रदेश तो नहीं होगा, सिक्किम भी नहीं होगा, Uttarakhand is the right answer. Uttarakhand will be the right answer. Next है Mumbai high is related to. तो मुंबई जो वो किससे रिलेटेड है? मुंबई हाई, ठीक है। तो ये जो वो पेट्रोलियम से रिलेटेड है, इसको आप याद भी रखिए और इसको जो आप टिक करिए कि आपने जो वो क्या किया था, चेक करिए आपने जो वो क्या किया है। Petroleum is the right answer. Next है रेस्पिरेशन प्रोसेस। तो ये तो सभी को पता होगा कि श्वसन प्रक्रिया में जो आपसे क्या होता है, तो ऑक्सीजन जो वो इसमें आप सकती है, ऑक्सीजन जो वो हम लोग लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, ठीक है, तो आप सभी को पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the large amount of sugar. तो इसमें जब आपको पता होगा कि sugar present in human blood, तो मानव रुधिर में बड़ी मात्रा में उपस्थित जो वो शर्करा कौन सी है, तो ग्लूकोज जो वो होता है, तो इसका आपको पहले से ही पता होगा, glucose is the right answer. Next है person suffering from myopia are advise to use. तो देखिए इतने इंटरेस्टिंग क्वेश्चन थे, बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन थे जो कि ऐसा नहीं था कि बिल्कुल हाई लेवल था, आ, बिल्कुल बेसिक लेवल से जो वो थोड़ा सा मॉडरेट लेवल तक गया है क्वेश्चन पेपर। ज़्यादा कोई हाई लेवल का क्वेश्चन जो वो है वैसे, क्योंकि अगर क्वेश्चन पेपर बनाया है तो हाई लेवल के भी क्वेश्चन होने चाहिए, ठीक है। उसी को तो क्वेश्चन पेपर बोलते हैं, उसके जो उसी को तो वही तो पेपर होता है, ठीक है। ऐसा हो-, होगा अगर बेसिक लेवल ही सारा जो वो डा-, डाला जाएगा तब तो हर कोई कर लेगा, मेरिट जो वो नहीं बना पाएंगे, ठीक है। आ, तो काफ़ी अच्छे अच्छे बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे थे जो कि बेसिक थे, ठीक है। तो दे-, देखिए यहाँ पे लिखा है मायोपिया, तो मायोपिया आपको पता है कि इसमें जो वो निकट दृष्टि देश दोष होता है, निकट दृष्टि दोष का मतलब होता है कि जिसमें जो वो निकट वाली वस्तु जो वो नहीं दिखाई देती है, तो उसके लिए जो वो आपको कन्वेक, कनकेव लेंस की जो वो जरूरत पड़ती है, तो अवतल lens is the right answer. Next है the device use to change the speed of an electric fan. तो ये तो सभी को पता होगा कि इलेक्ट्रिक फैन को जो वो कंट्रोल करने के लिए, उसकी स्पीड को जो वो कम या ज़्यादा करने के लिए हम लोग जो वो नियामक या रेगुलेटर का जो वो यूज़ करते हैं। रेगुलेटर आपके घर में लगा होगा, उससे आप जो वो स्पीड, पंखे की स्पीड जो वो कम या ज़्यादा, अ, कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो ऐसा बेसिक सा क्वेश्चन था कि सबको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है केमिकली, अ, लाइम वाटर is, तो चूने का पानी जो वो क्या होता है, ये भी सबको पता होना चाहिए था वैसे, calcium hydroxide is the right answer. Next question है कौन सी धातु स्वयं के ऑक्साइड की परत द्वारा सुरक्षित की जाती है, तो aluminium is the right answer. Next question जो वो हिमाचल प्रदेश से पूछा गया, स्पीति और Kinnaur are separated from Tibet by which mountain range, तो Zanskar is the right answer. Next question है हैंगरिंग घाटी हिमाचल प्रदेश में किस जिले में अ, स्थित है, तो हैंगरिंग, अ, हैंगरिंग जो वैली है वो जो वो लोकेटेड है कहाँ पे, अ, किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में, हिमाचल प्रदेश के किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में। तो Kinnaur is the right answer, A will be the right answer. Next question है 11, यहाँ पे लिखा है हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी नदी कौन सी है। देखिए अगर यहाँ पे जो वो थोड़ा सा डिस्प्यूटेड क्वेश्चन जो वो इसको बोला जा सकता है, क्योंकि बहुत सारे, हाँ, अब इसको जो वो, आ, आंसर की में ही देखा जाएगा कि क्या होगा, आ, क्योंकि लार्जेस्ट लिवर रिवर सॉरी, आ, तो अगर लॉन्गेस्ट पूछा जाए, लॉन्गेस्ट मतलब लंबी नदी, तो, तो सब सतलुज है, आपको सभी को पता है कि 320 किलोमीटर, ठीक है। लेकिन अगर बड़ी नदी पूछा जाए, अगर जनसंख्या घनत्व के हिसाब से पूछा जाए तो चिनाब नदी इसका सही आंसर होना चाहिए था। मतलब कि यहाँ पे देखिए हिंदी में लिखा है बड़ी नदी, तो बड़ी नदी मेरे ख्याल से चिनाब इसका सही आंसर होना चाहिए था। अगर आपको जो वो, अ, लगता है कि सतलुज होना चाहिए तो कमेंट बॉक्स में जो वो पूरा, अ, एक्सप्लेन करके जो बताइए कि चिनाब नदी या सतलुज नदी जो वो क्यों होना चाहिए। वैसे मेरे ख्याल से यहाँ पे जो वो चुना, चिनाब नदी जो वो इसका सही आंसर होना चाहिए था, क्योंकि देखिए बड़ी नदी जो वो बोला जाए तो चिनाब नदी होना चाहिए, अगर छोट, अ, लंबी नदी बोला जाए तो सतलुज होना चाहिए, ठीक है। वैसे ही जैसे इंडिया की बोला जाए तो गंगा नदी सबसे लंबी है, अगर बोला जाए सबसे बड़ी नदी तो, तो ब्रह्मपुत्र है, ठीक है, जनसंख्या, सॉरी जल घनत्व के हिसाब से, ठीक है। तो इसको जो वो थोड़ा सा, अ, चेक करना पड़ेगा कि इसका जो वो क्या, अ, आंसर की जब भी आएगी तो जो वो इसको देखना पड़ेगा कि क्या जो वो वहाँ पे आंसर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, पर्यटन मानचित्र पर हिमाचल प्रदेश किस द्वारा परिचित है, किस नाम द्वारा परिचित है। तो आपको बताया कि हिमाचल प्रदेश को क्या कहा जाता है, देवभूमि जो वो कहा जाता है, तो इसका आंसर जो वो देवभूमि ही होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है सीतीधार। देखिए यहाँ पे जो वो थोड़ा सा आपने सोचा होगा अगर आप मंडी में रहते हैं तो सेटाधार आपने पढ़ा हुआ सेटाधार जो मंडी में है, लेकिन यहाँ पे लिखा है क्षितिधार, सीतीधार। तो क्षितिधार जो वो यहाँ पे कुल्लू इसका सही आंसर हो जाएगा, Kullu is the right answer. Next question है हिमाचल प्रदेश विधानसभा के प्रथम उपाध्यक्ष। देखिए अध्यक्ष नहीं पूछा है, उपाध्यक्ष पूछा है, तो उपाध्यक्ष जो वो यहाँ पे आंसर हो जाएगा Pandit Jaywant Ram is the right answer. Next question है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, सोलन में जो वो जनवरी 1948 में जो आयोजित शिमला पहाड़ी राज्य शासकों और प्रजामंडल प्रतिनिधियों की संयुक्त सभा के अध्यक्ष जो वो कौन थे? तो Durga Singh is the right answer. Next question है कि when did a popular ministry headed by doctor Y S Parmar, जो कि हमारे हिमाचल के जो पहले मुख्यमंत्री थे, assume officer office in the part C state of HP. तो देखिए पार्ट सी का जो स्टेट बना था 1951 से 1956 तक जो वो पार्ट सी का जो वो हमारा हिमाचल प्रदेश जो वो 51 से लेकर 56 तक जो वो ग श्रेणी का राज्य रहा। फिर आपको बताएँ कि 1971 में जो पूरा राज्य जो वो बना गया, 25 जनवरी 1971 को जो पूर्ण राज्य का दर्जा इसको मिल गया। तो 1951 मतलब कि 24 मार्च 1952 जो वो इसका सही आंसर होगा मेरे ख्याल से। तो 24 मार्च 1952 is the right answer. Next question देखिए क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 है which Sikh Guru is linked with the Paonta Sahib Gurdwara. तो इसका तो सही आंसर आपको पता ही होगा, गुरु गोबिंद सिंह जी से जो वो रिलेटेड है, Guru Gobind Singh is the right answer. Next question है शिमला के मॉल दीवारों पर भित्ति चित्रों जो कि हिमाचली लोगों के सेब तोड़ने की कौशल को प्रदर्शित करता है, तो इसका सृजक जो वो कौन है, मतलब कि तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा एम सी सक्सेना। ठीक है, M C Saxena is the right answer. Next question है which Kangra ruler accepted the ruler of Akbar, तो Dharamchand is the right answer. इस क्वेश्चन को जो मैंने भी जैसे एग्जाम दिया तो मैंने जो आनंद चंद कर दिया गलती से, Dharamchand is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, भारतीय संसद ने किस दिन हिमाचल प्रदेश राज्य अधिनियम पारित किया? तो आपको बताया कि 1971 को जो 25 जनवरी 1971 को जो वो हमें पूर्ण राज्य का दर्जा मिल गया, फुल स्टेटहुड मिल गया। तो 18 दिसंबर 1970 को जो वो हिमाचल प्रदेश राज्य अधिनियम जो वो पारित किया गया था। तो B is the right answer. Next question है केयांग, बेक्यांग और बेनयांग चू कहाँ के प्रसिद्ध नृत्य है? तो एक किन्नौर के जो वो प्रसिद्ध नृत्य है। ठीक है, इनको भी आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, संपूर्ण विद्युतीकरण का लक्ष्य हिमाचल प्रदेश के किस वर्ष जो वो प्राप्त किया गया था? तो इस क्वेश्चन को वैसे थोड़ा सा चेक करना पड़ेगा, वैसे मेरे ख्याल से nineteen eighty eight is the right answer. ठीक है, इसको जो थोड़ा सा आप सर्च करके जो वो चेक कर लीजिएगा, क्योंकि इसमें मुझे भी थोड़ा सा जो डाउट है, क्योंकि आ, इसके बारे में मैंने ज़्यादा नहीं आ, पढ़ा है, तो इसको आप जो थोड़ा सा रीड कर लीजिए कि इसका जो आंसर क्या होना चाहिए। गूगल पर सर्च करके जो वो चेक कर सकते हैं कि इसका आंसर क्या होना चाहिए कि संपूर्ण विद्युतीकरण का लक्ष्य जो है मध्य प्रदेश में किस वर्ष जो वो प्राप्त किए कर लिया था। तो 1988 is the मेरे ख्याल से राइट आंसर हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, सन 1989 में सर्वप्रथम प्रथम पहाड़ी गांधी बाबा कांशीराम, तो इसका आंसर जो वो जयदेव किरण हो जाएगा। जयदेव किरण को जो पहाड़ी गांधी बाबा कांशीराम पुरस्कार जो वो आ, सबसे पहले 1989 को जो वो इनको मिला था। किसको? जयदेव किरण को जो वो मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty four, European Organisation for Nuclear Research, तो ये तो आपको पता होगा कि किस किस कंट्री, किस देश को जो वो निलंबित किया गया, ठीक है। तो रूस इज़ द राइट आंसर मेरे ख्याल से, रूस जो वो इसका सही आंसर होगा। Question number twenty five, what is the theme of National Youth Parliament Festival 2022? तो इसका जो वो सही आंसर जो वो ए हो जाएगा, be the voice of new India and find solution and contribute to policy. तो नए भारत की आवाज़ बनिए और हल निकालिए तथा नीति में योगदान दीजिए। तो A is the right answer. Next question है question number twenty six, what is Param Ganga? तो परम गंगा जो वो एक सुपर कंप्यूटर है, इसको भी आप याद रखिए। C is the right answer. Question number twenty seven, तो which country is the largest crude oil producer in the world as on 2022? तो इसका जो आंसर है वो जो वो इसमें भी थोड़ा सा जो वो चेक करना पड़ेगा। वैसे मेरे ख्याल से जो वो इसका आंसर जो वो रूस ही होना चाहिए, क्योंकि रूस देखिए अमेरिका के बाद जो वो रूस जो था वो जो वो सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट क्रूड ऑयल प्रोड्यूसर था वर्ल्ड में, ठीक है। अमेरिका के बाद जो वो रूस ही था, तो अमेरिका तो नहीं, 2022 की बात करें तो रूस इज़ द राइट आंसर वैसे। आ, फिर भी जो वो इसका थोड़ा सा जो वो चेक करना पड़ेगा कि कौन सा जो वो कंट्री था जो कि 2022 में जो वो सबसे ज़्यादा क्रूड ऑयल जो वो प्रोड्यूस कर रहा था, ठीक है। तो यहाँ पर जो वो 27 क्वेश्चन तक हम लोग कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 28 से जो वो यहाँ पे देखिए एक रीजनिंग टाइप का जो वो क्वेश्चन आ चुका है। तो ये जो रीजनिंग टाइप जो वो आ रही है इसमें, इसको तो हम लोग वैसे भी डिटेल में जो वो डिस्कस करने वाले हैं। तो नेक्स्ट पार्ट में जो हम लोग इसको पूरा जो वो डिस्कस करने वाले हैं, दो तीन पार्ट में जो हम लोग इसको कंप्लीट कर लेंगे, क्योंकि 200 क्वेश्चन है और 200 क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा होते हैं और इन क्वेश्चन को जो वो डिस्कस करने में थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। अगर आप छोटी छोटी वीडियो हमें जो वो डिस्कस हम लोग करेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा, देखने में भी जो वो अच्छा लगता है। तो नेक्स्ट पार्ट में हम लोग जो वो रीजनिंग और जो भी जीके है और भी जीके है और कंप्यूटर से रिलेटेड या इंग्लिश या हिंदी से रिलेटेड जो भी संधि विच्छेद पूछे गए थे तो काफ़ी ईजी जो वो पूछे गए थे, तो उनको जो वो हम लोग नेक्स्ट पार्ट में जो वो डिस्कस करेंगे। आ, इस वीडियो के बाद जो वो कम से कम आधा घंटा या थर्टी फाइव या फोर्टी फाइव मिनट के बाद जो आपको वीडियो मिलने वाला है। अगर आपको जो वो नेक्स्ट वीडियो चाहिए तो आपको जो वो चैनल को जो वो अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जो तो जो वो ज़रूर कर लें, ठीक है। अगर आपने बेल आइकन को नहीं दबाया तो बेल आइकन बेल आइकन दबा लें, क्योंकि जो वो अगर आपको जो वो नेक्स्ट वीडियो को जो वो नोटिफिकेशन मिल जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट की नोटिफिकेशन हाँ ऑटोमेटिक जो वो आपको मिल जाएगी। Okay, thank you and have a nice day.